नमस्कार बच्चों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी, बोर्ड के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन बढ़िया चल रही होगी। बच्चों, आज एक महत्वपूर्ण बात कहने जा रहा हूँ आपको, महत्वपूर्ण चर्चा है, ध्यान से सुनिएगा। एक तो सबसे पहले आपको जो एग्ज़ाम सेंटर पर समय पर पहुँचना है। एग्ज़ाम टाइम जो है दस बजे का है और आपको जो है नौ बजे तक पहुंचना रहता है। कुछ बच्चे जो है लेट जाते हैं, हो सकता है कि लेट पहुंचने पर आपके जो एग्ज़ाम के जो केंद्राध्यक्ष हैं वो आपको बैठने की अनुमति न दे, इसलिए रिस्क ना ले। नौ पैंतालीस के बाद तो आपको बिठाने की कोई कंडीशन ही नहीं बचती है, इसलिए समय पर जाए। दूसरी बात दूसरी बात यह है कि कई बच्चे जो हैं एग्ज़ाम के एक दिन पहले रात में इधर उधर भटकते फिरते हैं कि हमें कहीं से पेपर अवेलेबल हो जाए, पेपर मिल जाए। बच्चों, हमने साल भर मेहनत करी है, हम रात को इधर उधर न भटके। फर्जी यूट्यूब पर किसी की ताकत नहीं है कि कोई यूट्यूब पर जो है आपके जो है पेपर हूबहू अपलोड कर दे कि ये पेपर आने वाला है और ये का ये पेपर आ रहा है। बच्चे यूट्यूब पर जाके ढूंढ रहे हैं, देख रहे हैं। भैया, अब यूट्यूब पर अपने को टाइम वेस्ट करने का टाइम नहीं है, अब हमें प्रिपरेशन करना है। तो यूट्यूब पर अपना टाइम जो है, जो पेपर के बारे में बताया जाता है कि ये पेपर है, ये है, वो है, ये हंड्रेड परसेंट आ रहा है, वहाँ पर अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल ना करें। अगर आपने रात में टाइम वेस्ट किया है और फर्जी पेपर कुछ भी पढ़ते रहे आप और दूसरे दिन जो है पता चला कि पेपर दूसरे आए, आपके माइंड में वो चीज़ें, वो क्वेश्चन आंसर घूमते रहेंगे और जो पेपर में आया वो सॉल्व नहीं कर पाओगे, आपका नुकसान हो जाएगा। इसलिए पेपर के चारे न लगे कि पेपर आएगा, पेपर आउट होगा, ये होगा। बोर्ड में पेपर आउट होने के चांसेस बिल्कुल नहीं रहते हैं और अगर जो आउट करते हैं उनके लिए भी सज़ा का प्रावधान है उनके बोर्ड के पेपर आउट करने वाले लोगों के लिए। और यूट्यूब पर तो किसी की ताकत ही नहीं है कि आउट कर ले पेपर, क्योंकि यूट्यूब पर टाइम रहता है, समय रहता है कि इस टाइम पर जो है वीडियो अपलोड किया गया है। तो हंड्रेड परसेंट है कि अगर यूट्यूब पर अगर किसी ने पेपर अपलोड कर दिया पहले तो उसको, उसके ऊपर तो हंड्रेड परसेंट कार्रवाई होना ही होना है। तो कोई भी स्टूडेंट यूट्यूब के इसके चारे ना लगे कि भैया यूट्यूब पे कोई कह रहा है कि ये वाला पेपर हंड्रेड परसेंट आ रहा है। मेरी बात समझ गए होंगे। तो आपको जो है पेपर जो है इन फेक चक्कर में ना पड़ना है। अब मेरी बात सुनो, अगला जो पेपर है आपका फिजिक्स का है। आज ही आप प्लानिंग बना लीजिएगा हमें ये ये चीज़ें पढ़नी है। question paper जो बेटा जो बनता है वो आपको अगर एक तो साल भर सिलेबस पढ़ते पढ़ते अगर आपको कम पढ़ना है तो क्वेश्चन बैंक जो आई है, क्वेश्चन बैंक को पूरी पढ़ लीजिए। उसके अलावा पुराने थ्री इयर्स के जो पेपर है पुराने वो पढ़ लीजिए, बिल्कुल आपके बहुत अच्छे नंबर आएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक चीज़ और है, और भी कम पढ़ना है तो आपको जो है ये जो है फिजिक्स का एम पी बी एस सी ने अपनी साइट पर पैटर्न, प्रश्न पत्र पैटर्न अपलोड कर रखा है। इसमें मेरे हिसाब से इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं।
पेपर सरल, मतलब इतने कठिन भी नहीं आ रहे हैं, पेपर अच्छे आ रहे हैं, सरल पेपर आ रहे हैं। और आपको जो है पेपर को भली भांति पढ़ना है, घबराना नहीं है। हर पेपर, हर प्रश्न में अथवा दे रखा है। आपके जो है चालीस परसेंट, मेरी बात सुनना, चालीस परसेंट तो है आपके क्या है एम सी क्यूज टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, फोर्टी परसेंट। मतलब आपके सत्तर नंबर का पेपर फिजिक्स का आएगा तो उसमें अट्ठाईस नंबर तो आपके इन्हीं के आ रहे हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न के, अट्ठाईस नंबर तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न में आपके सही जोड़ियाँ, सही जोड़ियाँ आ गई, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ गए हैं और रिक्त स्थान आ गए हैं, वन वर्ड क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे। सात सात नंबर के चार क्वेश्चन बनेंगे, तो सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर तो ये हो गए। उसके अलावा इसमें अभी जो मैं मॉडल पेपर बताने जा रहा हूँ, इसमें आप जो है क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए कि ये ये क्वेश्चन जो है हमें कर लें। पेपर, पेपर बड़ा एनालिसिस कर आराम से, आपको दो में से एक करना, भैया इन दो में से एक अच्छा सा आ रहा है, इसको छापना है अपने को, है ना। अब ऐसा पूरा पेपर ना बैठे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अपने अथवा वाला तो बैठा ना उसका, तो उसको आप अच्छे से करके आए। तो ये चीज़ें जो है आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए और ये सारी चीज़ें आपको एम पी बी एस सी की साइट पर मिलेगी। प्रश्न पत्र पैटर्न ये है। तो बस एक प्लानिंग बना लीजिए कि अपने को दो दिन में क्या-क्या रिवीजन करना है। आपका जो अब है मंडे को पेपर है, तो प्लानिंग बनाइए कि अपने को क्या-क्या करना है। ये पेपर है, ठीक है, ये इस टाइप से आपका जो Paper Pattern रहेगा बेटा। ये आपको बस कि हाँ ये जो ये जो क्वेश्चन दे रखी है कम से कम इनके तो अपने को आंसर आते हैं कि नहीं आते, प्लानिंग बनानी है। ये मॉडल पेपर दे रखा है, मॉडल पेपर के आधार पर आप अपने जो क्वेश्चन बैंक हैं या आपने जो अपने नोट्स बना रखे हैं साल भर के, उनके आप क्या करोगे बेटा जी, जो question_paper बना रखा है उनके जो है आप इनको, जैसे कि ये क्वेश्चन दे रखे हैं, इनके आप आंसर ढूंढ के आज टिक लगा लो कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ये अपने को करना ही करना है, ये पहले कर ले, इसके बाद अपने पास टाइम बचेगा तो फिर और अच्छे से रिवाइज करेंगे, फिर और अच्छे से पढ़ाई करेंगे। तो मेरी बात सुनिए, ये है, ये क्वेश्चन बन रहा है, अथवा में अपने को दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आना, लेकिन अभी तो आपको तैयार दोनों क्वेश्चन करने, सभी क्वेश्चन करने, उसमें से एक क्वेश्चन भी बैठ जाए अपना तो काम हो गया, अच्छे से अपन पेपर करके आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्वेश्चन देखिए आप लगाते रहिएगा, इनको पढ़ नहीं रहा हूँ मैं, बस आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है ना, रोक रोक के वीडियो आराम से स्लो मोड में देखना आराम से, क्या अच्छा ये क्वेश्चन। अब आप एनालिसिस कीजिए अपना का, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या अपने को ये वाले क्वेश्चन आते हैं कि नहीं आते यार भाई, हैं ये वाले क्वेश्चन अपने को आते हैं कि नहीं आते, ये क्वेश्चन तो अच्छे करें। और जो बड़े नंबर, ज़्यादा नंबर के क्वेश्चन है उनमें तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट अच्छे से बैठते हैं, ठीक है। जितना जितना बड़ा, जैसे तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर के क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट में से ही बैठेंगे। और प्री बोर्ड का पेपर है आपका, अर्धवार्षिक का पेपर है और ये मॉडल पेपर है, इन तीनों पेपर को तो आप अच्छे से कर लीजिए। और जो नहीं आ रहा है उसकी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो आ रहा है आपको, जो अच्छे से याद है उसको तो अच्छे से छाप के आइए, ताकि आपको अच्छे से अच्छे बढ़िया से बढ़िया नंबर मिले।
मेरी बात समझे? तो ये जो है आपको रात भर जो है एग्ज़ाम के एक दिन पहले टापे न खाना है और किसी के भरोसे न रहें कि ये पेपर वो अवेलेबल करवाएगा, ये वो होगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। पेपर अवेलेबल बोर्ड के जो पेपर हैं वो आउट नहीं होना है और आप जो है तैयारी अच्छे से करिए। आपको जो है थ्री इडियट का जो है वो आ, उसमें एक थ्री इडियट जो मूवी थी उसमें वो पेपर चोरी करके लाते हैं, फिर पेपर दिखाते हैं, लेकिन वो उनके अंदर इतनी खुददारी रहती है कि भैया हम पेपर ये नहीं करेंगे, हम हमारी मर्ज़ी से जो याद किया है वो करेंगे। तब आ, तब आता है मज़ा, तब आपके अंदर जो है अंदर से एक एक अलग से प्राउड फील होगा, आपको मज़ा आएगा। कोई बंदा आके आपको कहता है कि यार मेरे को ये क्वेश्चन मिल गया था नहीं, ये मिल गया था नहीं, इसके कारण मेरे अच्छे नंबर आए। नहीं, हमें अपनी मेहनत से अच्छे नंबर लाने हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। तो जीवन में आप जो है हमेशा सक्सेस होगे। तो ये जो है ये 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 क्वेश्चन मैंने आपको जो बताए हैं, ये सारे क्वेश्चन जो है बेटा जी आपको कहाँ पर अवेलेबल मिलेंगे? एम पी बी एस सी की साइट पर जो प्रश्न पत्र का पैटर्न है वहाँ पर जाके आप जो है सभी विषय के प्रश्न देख सकते हो। तो मेरी बात समझे, तैयारी कीजिए आप सब अच्छे से, बेस्ट ऑफ लक। और एग्जाम सेंटर पर समय पर पहुँचिएगा। कुछ बच्चे जो हैं व्हाट्सएप के जो फर्जी पेपर्स या कुछ भी क्वेश्चन आंसर आते हैं उनके चक्कर में एग्ज़ाम सेंटर इंतज़ार करते रहते हैं कि पेपर आने वाला है, हम थोड़ा लेट पहुँचे। हो सकता है आप उसके चक्कर में पेपर तो वो बैठना नहीं है और आप अगर एग्ज़ाम में लेट पहुँचे तो आप एग्ज़ाम से वंचित रह जाओगे, एबसेंट रह जाओगे, आपकी साल भर की मेहनत बेकार चली जाएगी। इसलिए रिस्क मत उठाना, समय पर एग्ज़ाम सेंटर पर पहुँचना और अच्छे से शांत मन से अच्छे से अपनी एग्ज़ाम देना। चलिए बेस्ट ऑफ लक, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ। ठीक है, ध्यान रखिएगा, पेपर शांत चित्त मन से दीजिएगा, मज़े से, जल्दबाजी नहीं करना है। और किसी के अभी जितना आप अपने माइंड को सेटल रखोगे उतना अच्छा रहेगा। जो सिक्का रहता है पानी में डालते हैं तो पानी अगर सेटल है तो सिक्का दिखेगा अंदर का, अगर पानी में उथल पुथल है तो सिक्का नहीं दिखेगा। इसी प्रकार से आपके अंदर मन में आप जितनी ज़्यादा उथल पुथल रहेगी उतना ज़्यादा आपको जो याद है वो भी चीज़ें याद नहीं आएगी। और उथल पुथल नहीं है तो शायद बहुत पहले पढ़ रखा होगा कोई क्वेश्चन, उसका आंसर आपको उसी टाइम पर याद आ जाएगा। एक के बाद एक करते जाइए। जब टार्च जलती है, आपको बहुत दूर जाना है अंधेरे में, मंजिल बहुत दूर है, तो क्या अंधेरा दिख रहा है तो कैसे जाएंगे? भैया एक टार्च पकड़ी अपनों ने, पंद्रह फीट चले, फिर पंद्रह फीट चले तो फिर आगे, फिर पंद्रह फीट और रोशनी हो गई, फिर थोड़ा और बढ़े तो फिर पंद्रह फीट और रोशनी बढ़ी। तो ऐसे ही आपके एग्जाम में भी यही होगा कि आप एक क्वेश्चन का आंसर लिखा, फिर अगला क्वेश्चन चालू किया, फिर उसका आंसर याद आना, याद आना चालू हो गया। चलिए ठीक है, आपको बेस्ट ऑफ लक, कांग्रेचुलेशन, अच्छे से तैयारी कीजिए मज़े से, और मैं आशा करता हूँ कि आपका फिजिक्स का पेपर अच्छा जाए। क्वेश्चन बैंक पढ़िएगा, question bank serious wise seriously और सीरियल से अच्छे से पढ़िएगा। पुराने जो हैं ये प्रश्न पत्र पैटर्न ये पढ़िएगा, पुराने पेपर्स पढ़िएगा। बस इस, इस तरीके से आप अपना खुद का एनालिसिस करके क्वेश्चन निकाल के अपने अच्छे से तैयारी कर सकते हो। चलो ओके बाय।